सब गाल अस्ट्रेलिया टी ही करांगे पर बहुत साधे सवाल स्टूड니ट simplement उस इस फुले है और चाहeed आपां अस्ट्रेलिय स्टडी वीजा देрал रищ ऑचा करिए पहला ता यह पता करना चांदा हारखकी स्टूड़न किंड़ीवा रिजल्ट देख पारे और किस तरह दी प् उज़ा वीजा लग सकते है या फिर कोई डाउटफूल है या फिर उन्हों होर किसे रस्तिते भी नादिनाल जरूर चलना चाहेदा है 22 पासट स्टुडेंट नो लेके भी सवाल ने कि की हले ऑप्शन है की सान उस्ट्रेलिया स्टडी वीजा वाल होर सोचना चाहेदा है या फिर साडेली ऑप्शन्स खतम हो चुकी है या आसे किसे होर ऑप्शन वाल जाईए तो कुल मला के रले मिले बहुत सारे सवाल उन्देने कोशिश कर देया तो आडे इना सवालां दे जवाब दे से किये सारे इस वीडियो ते जरीए स्वागत है जी सारे ता मैं हाँ हर जोत का और तया जो ऑस्ट्रेलिया नो लेके खास इंफरमेशन तो आडना सांजी करनगे नेविगेटर्स ओवरसीज तो वीजा एक्सपर्ट मिसेज वीना गोईन मैं साडे नाल ने बहुत बहुत स्वागत है मैं साश्रेकाल श्रेकाल नमस्कार साथ नो या नॉन मेडिकल है उनना दे विचे 60 परसंट या 65 परसंट मिनिमम होने चाहिए जिदे विचे सी कोई अडिशनल सब्जेक्ट था काउंट नहीं कर दे मानलो जिदे विचे लेंग्वेज आ गई हिंदी पंजाबी या कोई ड्राइंग पेंटिंग या फिजिकल एजुकेश है पर ओवराल तोड़ 65 बनर है तो ठीक है ठीक है फिर ओदे बाद आयल जेड़ा है ज्यादा तर युनिवर्स्टियां थी रिक्वार्मेंट 6 एच प्लस तोड़े बाद और जो ग्रेजुशन किती हो यह तो 6.5 जेड़ी है ओवराल रिक्वार्मेंट है नोट लेस दन 6 मीनिममन्रीवार्मेंट है अस्ट्रेलिया ड़ी रिक्वार्मेंट है ऐस्ट्रेलिया जान दा भच्च्य हर बच्च इस्टाइम चाहाँ आना है मैं देख्या मैं मैं जैक्सिमम बच्चा जढा आ रहे है और हम उना दी श्चिक्शन हो गई और पिछे का रिगा। डोड़ प्ले कार रही है बच्चेयां दे वीजा सक्सेसरेट फिर तो सी कोर्स के दा चोन किता है ओवी के इंपार्टेंड मुद्धा होंदा है फिनेंशल डाकुमेंट्स और तो पेरेंट्स दे जड़े फंड्स है ओवी का मुद्धा है क्योंकि इंकम होना दे ठेक थाक है ताहिए अगली स्टड़ी दा जड़ा खर्चा उठा सकते है तो इंकम में अच्छी होने चाही दिया है तो अड़े फिनेंशल डाकुमेंट्स थ जड़ेंटी एट थाउजंड वीजा दिता है जड़े अपने आप चिक रिकॉर्ड एस्ट्रेलियां बैसी था ते वीजा बहुत दे है बट थोड़ा जा ते आन रखो फ्रॉड्लेंड डाकुमेंट्स ना उनना उननों जड़े ना पंजाब दा नाम सुनके या हर्याना द दा नाम सुनके या दा फ्रॉड्लेंड डाकुमेंट्स क्योंकि और अज मनलो तुसी चले गए पैकेज वाली प्रोग्राम चाहित और तुसी फाइल लगवा लिजा नहीं लगया वो एजन ने पता नहीं किडे डाकुमेंट्स चेंज किते है अग्गे तुसी दो साल बाद या तिन साल बाद लगवाना है तो उन्हों यहीं नहीं पता कि तो अड़े डाकुमेंट की लगए सी तो उन्हों फिर बैन लग गंदा बड़ा धार हुंद है तो इस करके उना चीजहां तो तुसी बज़े बिलकुल सही तुसी गल मायम कही है स्टूडेंट्स नो बिलकु जुड़ा है कि क्योंकि बाकी कंट्रीज विच्वी स्टूडेंट अपलाई का देने जंगे वीजा भी लाग देने सब कुछ है पर अस्ट्रेलिया ही एना स्रिक्ट क्यों नजरांद है दिखो अस्ट्रेलिया जय मैं कहुँआ दोगजार साथ ताट शिचे मिंट वीजा अ ते यह युणिवर्स्टियां दा हुनाने खोल ले युणिवर्स्टियां चीभी दच्चे पड़े नहीं ते इस करके वो स्ट्रिक्ट है कि वो जान दे सार कॉलेचे शिफ्ट का लेंद दे पंजाब हरयाना दी मार्केट नो लाके थोड़ी ज़ह हमेशे ही स्ट्रिक्ट जब अच्छे अपनी छवी सुधार लाइन जब पड़ते रहन गया ते फिर यही पंजाब अर्यान उन्हों सब तो सोखा वीजा मिलेगा तो से वही दुझे स्टेट नो चले जाओ कोई होट स्टेट चकलो कोई साउदा चकलो ते उन्होंनों बहुत इजीली वीजा मिलता है खाली अपने उन्हाली ही प्रॉब्लम है कि जड़े बच्चा अपना सीरियस नहीं है और अस्ट्रेलिया नो जड़े अस्ट्रेलिया हमेशन एक अच्छा बच्चा चांदा है आइल्स बैंड भी बड़े क्लियर है इंकम भी क्लियर है और फिनेंशल डियाक्यूमेंट्स भी और ऐसो पीदा में तो बार बार दासी रही है कि जड़े विचे जड़े के बहुत में इंपार्टेंट पॉइंट है तो अस्ट्रेलिया जड़े हमेशन अच्छा बच्चा चांदा है उन्चा एक वरी रिजेक्शन हो जाए वो देवाद बहुत मुश्किल है क्योंकि कोई भी उनिवस्टी उन्हों द्वारा सी ओई नहीं दिन दिया मनलो प्लस टूदा रिजेक्शन हो या वो ग्रेजुएशन करके द्वारा अप्लाई कर सकता है क्योंकि सर्कम्स्टांसे चेंज हो गए या तुसे किसी होर कंट्री चे जाके एक साल पढ़के पाथवे प्रोग्राम लाके फिर अप्लाई कर सकते हो क्योंकि तोड़ा सर्कम या फिर अपनी जडी कॉलिफिकेशन हो कम्प्लीट करके फिर वेट करन साल दो साल दो जी जी ठीक है बिलकुल तो मैं लास्ट विच में जो 22 पासवाले अलीवी पुछना चाहूंगी की उना लो नुमंबर इंटेकली हो प्रखनी चाहिए या फिर उना ली आप्शिंस हु किसे हो और आप्शिन बारे सोचन देखो 22 वाले हजे हफ्ते 10 तक ते अपलाई कर सकते हैं वो दे बात जिद्दा जिद्दा नेडे आजाएगा इंटेक इना दी जीटी क्लियर करना बड़ा मुश्कल हो जाएगा और वीजा लगवाना मुश्कल होएगा ते हजे ते इना कुल समा है और कॉलेजी से विचे कर सकते हैं यूनिवस्टिया नहीं लाएंगी जी बिल्कुल सो टाइमली हरेक स्टुडेंट नो जो है अपना राइट प्रसेस देना लगे वदना चाहिए था कोई वितानों हर्डल फेस ना करनी पावेते स्मूथली तो अड़ा प्रसेस कॉंटेक्ट कर सकते हो मैं तो सही गाइडन्स लाइसा देओ आपने डॉकमेंट जरूर लाकिया असेस्मेंट करवाओ ते सही ऑप्षिन देना लगे वदो मैं तो आड़ा बहुत थैंक्स अक्सर तुसी बहुत खास गलना दे ओपर स्टुडेंट्स नो वेर का देओ जिस तुल्हाली दोजी अजाजत थैंक्यू सुमच्छ थैंक्यू सुमच्छ